अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हो मेरे भाई लोग, ठीक हो? उम्मीद करता हूँ सब लोग अच्छे से, खैरियत से और बढ़िया से होंगे। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे गवर्नमेंट की तरफ से बहुत ही जो है इम्पोर्टेंट अपडेट आया हुआ है। सऊदी कस्टम ड्यूटी डिपार्टमेंट से एक सवाल जो है पूछा गया कि
Saudi Arab का सफ़र करने पर अपने साथ में कितना जो है सिगरेट और तम्बाकू लेकर आ सकते हैं। तो इस हवाले से सवाल का जवाब देते हुए कस्टम की तरफ से ये कहा गया कि मुसाफिर Saudi Arab का सफ़र कर रहा है तो जो है वो अपने साथ में 200 सिगरेट और जबकि हुक्के में इस्तेमाल किए जाने वाले तंबाकू को तीन किलोग्राम तक लेकर आ सकता है। इसका इजाज़त जो है कस्टम के कानून के अनुसार दिया गया है। जबकि ये भी कहा गया है कस्टम की तरफ से अगर कोई बंदा जो है 200 पीस से ज़्यादा सिगरेट लेकर आता है या जो है तंबाकू को तीन किलोग्राम से ज़्यादा लेकर आता है तो जो है पकड़े जाने पर जब्त कर लिया जाएगा और जो भी कस्टम के अनुसार जो भी फीस होगा और जो भी पनिशमेंट है उसको जो है भरना पड़ेगा, यानी उसके ऊपर लगाया जाएगा। अगर आप लोग जो है Saudi Arab का सफ़र कर रहे हैं और आप लोग जो है अपने साथ में तंबाकू या सिगरेट लेकर आना चाहते हैं तो आप लोग जो है 200 पीस सिगरेट लेकर आ सकते हैं और जबकि हुक्के में इस्तेमाल किए जाने वाले तंबाकू को भी जो है तीन किलोग्राम तक ला सकते हैं। ये जो है सऊदी कस्टम के कानून की तरफ से फ्री है, आप, आप पर कोई भी चार्ज जो है नहीं लगाया जाएगा, आपको कोई भी परेशानी का सामना उठाना नहीं पड़ेगा, आप लोग जो है आसानी से लेकर आ सकते हैं। उसके बाद में अगली अपडेट पे हम बात कर लेते हैं। गवर्नमेंट की तरफ से अपडेट करके ये कहा गया है कि ऐसे गैर मुल्की जिन्होंने Saudi Arab में वैक्सीन का टीका नहीं लगवाया है और वो जो है अपने मुल्क में चले गए हैं, अगर वो वापस आना चाहते हैं तो वो जो है आ सकते हैं, यानी जो वैक्सीन का शर्त था उसको ख़त्म कर दिया गया है। अभी कोई ज़रूरी नहीं है कि उनको जो है Saudi Arab में वैक्सीन लगा हो तभी वो Saudi Arab में वापस आ सकते हैं। अभी जो है Saudi Arab में उनको वैक्सीन नहीं लगा है और वो जो है वापस आना चाहते हैं अपने मुल्क से Saudi Arab में तो वो जो है आ सकते हैं। उनके लिए जो है अलग रूल को बनाया गया है। ऐसे लोगों को जो है बयालीस घंटा पहले का पीसीआर टेस्ट कराना होगा, उसके बाद उनको Saudi Arab में पहुँचने पर उनको क्वारंटाइन में रखा जाएगा। जबकि ये भी बताया गया है कि जिनको Saudi Arab में वैक्सीन लग चुका है उनको जो है Saudi Arab में आने पर क्वारंटाइन नहीं किया जाएगा और उनको जो है अपने साथ में पीसीआर टेस्ट को भी लेकर आने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद अगली अपडेट पे बात कर लेते हैं। सऊदी एयरलाइंस से सवाल पूछा गया कि अभी Saudi Arab आने पर कौन कौन सी चीज़ यानी कौन कौन से डॉक्यूमेंट यानी Saudi Arab सफ़र करने के लिए कौन कौन सी जो है चीज़ों को लेकर आना होगा, यानी कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगेगा। तो इस पर जवाब देते हुए सऊदी एयरलाइंस की तरफ से ये कहा गया कि अगर जो है सऊदी नागरिक है और वो सफ़र करना चाहता है तो उसके पास जो है Saudi Arab का जो बताका है उसके साथ में होना चाहिए और उसका जो है Tawakkalna ईमियम होना चाहिए। इसी तरह से आगे ये भी बताया गया है कि अगर कोई गैर मुल्की है सफ़र करना चाहता है तो उसका जो है इकामा वैलिड होना चाहिए और जो है उसका पासपोर्ट भी वैलिड होना चाहिए और उसका एग्जिट री एंट्री वीज़ा भी वैलिड होना चाहिए और उसका Tawakkalna यूनियन होना चाहिए, तो लोग जो है Saudi Arab का सफ़र कर सकते हैं। इसी के साथ में हम जो है अगली अपडेट पे बात कर लेते हैं। छः यमनी लोग के साथ में एक पाकिस्तानी ड्राइवर को जो है पकड़ लिया गया है। Saudi Arab की पुलिस ने चेक पोस्ट पर पकड़ा है। जानकारी के मुताबिक बताया ये गया है कि ये छः लोग यमनी जो हैं वो Saudi Arab में इलीगल तरह से रहते थे और ये पाकिस्तानी ड्राइवर उनको लेकर कहीं अपने साथ में जा रहा था। तो भाई लोग, अगर आप लोग भी Saudi Arab में काम करते हैं तो आपका गाड़ी अगर कोई रास्ते में रुकवाता है, बैठने के लिए बोलता है, अगर अगर आपका उससे जान पहचान नहीं है तो आप लोग जो है उसको बिल्कुल ना बैठाएं, नहीं तो रास्ते में अगर चेकिंग हो रहा है और चेकिंग में आप लोग पकड़े जाएंगे तो आप, आप लोगों को जो है दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है। तो आज के लिए बस इतना ही भाई लोग, और भी कुछ गवर्नमेंट की तरफ से अपडेट आता है तो हम आप लोग को बताएंगे ज़रूर। अगर आप लोगों को हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो आप लोगों से छोटा सा रिक्वेस्ट है, आप लोग हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब कमेंट जरूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।